जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं MP police कांस्टेबल एग्जाम 2022 में 16 जनवरी 2022 की फर्स्ट एंड सेकंड शिफ्ट में पूछे गए जीके जीएस, MP GK और साइंस के क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, संध्या अग्रवाल किस खेल से संबंधित है? तो आंसर होगा क्रिकेट से। संध्या अग्रवाल का संबंध क्रिकेट खेल से है। दोस्तों, यदि आप लोगों को MP के स्पोर्ट्स से संबंधित जितने भी मेन हैं या जितने भी वुमेन्स हैं, इन सभी से संबंधित क्वेश्चंस देखना है तो कल सुबह आपको यह वीडियो प्रोवाइड करा दिया जाएगा, जहां पर आप लोग MP के जितने भी खिलाड़ी हैं उन सभी से संबंधित प्रश्न देख पाएंगे। तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सुबह आप लोगों को इस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप लोगों की अच्छी तैयारी हो सके। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर दो, मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो यह भी सेकंड पाली में पूछा गया क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे पट्टाभी सीतारमैया। मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल थे पट्टाभी सीतारमैया और वर्तमान राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है, कभी भी पूछा जा सकता है किसी भी शिफ्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो देखिए, प्रथम से संबंधित दो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। तो MP GK के बेस्ट क्वेश्चंस की वीडियो देखना है, जो विशेषकर MP police कांस्टेबल एग्जाम्स के लिए बनाए गए हैं, तो आप उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर होगा हिदायतुल्ला। हिदायतुल्ला, मोहम्मद हिदायतुल्ला मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश थे। तो यह क्वेश्चन एक बार पहले भी पूछा जा चुका था तकरीबन 11-12 तारीख में, और अभी रिपीट हो चुका है। तो मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे मोहम्मद हिदायतुल्ला और वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं यहाँ पर रवि विजय कुमार मालीमथ। और मध्य प्रदेश का जो हाईकोर्ट है वह जबलपुर में है। जबलपुर को मध्य प्रदेश की न्यायिक राजधानी भी कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? तो यह आज शिफ्ट वन में पूछा गया था। तो मध्य प्रदेश में महा जो महाधिवक्ता होता है इसकी नियुक्ति की जाती है राज्यपाल से। देखिए, इससे संबंधित एक प्रश्न और आया था उसी शिफ्ट में, पहली शिफ्ट में एक प्रश्न और पूछा गया, वर्तमान में मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता कौन है? तो यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो आंसर होगा श्री पुरुषेंद्र कौरव वर्तमान में मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता हैं। देखिए, अब इससे संबंधित जो फैक्ट हैं जो पूछे जा सकते हैं वे मैं सभी आपको यहाँ पर बता देता हूं। तो वर्तमान में मध्य प्रदेश के महाधिवक्ता हैं पुरुषेंद्र कौरव। महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। यह दो क्वेश्चन पूछे गए थे, दोनों हमने जान चुके हैं ना। आप देखिए इससे संबंधित अदर फैक्ट, मध्य प्रदेश के प्रथम महाधिवक्ता कौन थे यह पूछा जा सकता है। आंसर होगा श्री एम अधिकारी। महाधिवक्ता राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है और वह अनुच्छेद 170 के अनुसार विधानसभा की बैठकों में भाग ले सकता है। तो अनुच्छेद 177 यह एग्जाम 11 या 12 जनवरी में सेकंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यह भी देखिए एक क्वेश्चन यहां से और आ चुका है। तो ऐसे जितने भी क्वेश्चंस की वीडियोस देखना है आप उन्हें चैनल प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और डेली analysis हम पूरे वही क्वेश्चन लेकर आते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, डेली का analysis देखें, अब क्वेश्चन रिपीट होने लगे हैं।
तो अनुच्छेद 177 के अनुसार विधानसभा की सभी बैठकों में भाग ले सकता है, जबकि वह विधानसभा का सदस्य नहीं होता है। फिर भी महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, ओणम त्योहार का संबंध किस राज्य से है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है केरल राज्य से। ओणम त्योहार का संबंध भारत के केरल राज्य से है। ओणम को खासतौर पर खेतों में फसल की अच्छी उपज के लिए मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, भारतनाट्यम लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो यह सेकंड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है। आंसर होगा तमिलनाडु राज्य में। भारतनाट्यम लोक नृत्य का संबंध तमिलनाडु राज्य से है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, सेबी किसे नियंत्रित करता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है सेबी का मूल कार्य प्रतिभूतियों में निवेशकों के हितों की रक्षा करना और प्रतिभूति बाजार को बढ़ावा देना और विनियमित करना है। सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा पूछा गया था, गुप्तेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपका आंसर होगा चारवा, जिला हरदा। जिला हरदा के चारवा में गुप्तेश्वर मंदिर स्थित है। यह शिव भगवान का मंदिर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, भोजपुर जहां सबसे बड़ी शिवलिंग पाई जाती है वह किस स्थान से 25 किलोमीटर की दूरी पर है? तो आंसर होगा भोपाल। तो यह क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था, या तो फिर क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाकर भी पूछा गया था, तो यह क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर नहीं हो पाया था स्टूडेंट के द्वारा, तो लगभग लगभग यही आंसर रहा होगा। भोजपुर जहां सबसे बड़ी शिवलिंग है जो भोपाल से लगभग 25 से 30 किलोमीटर दूर है, तो यह बेतवा नदी के दाहिनी ओर एक ऊंची पहाड़ी पर स्थित है। भोजेश्वर मंदिर या भोजपुर मंदिर इसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, 1916 के लखनऊ समझौते में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किस नेता ने किया था? तो आंसर होगा अंबिका चरण मजुमदार। इसमें नरम दल और गरम दल दोनों एक हुए थे और मुस्लिम लीग के साथ भी कुछ समझौते हुए थे। तो 1916 के ऐतिहासिक लखनऊ समझौते की जो अध्यक्षता है वह की थी अंबिका चरण मजुमदार जी ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से पेट्रोलियम से कौन सा पदार्थ नहीं बनता है? तो आंसर होगा कोयला। इसके अतिरिक्त पेट्रोलियम, तेल, पैराफिन, मोम यह सभी किससे प्राप्त होते हैं? तो यह पेट्रोलियम से प्राप्त होते हैं और कोयला पेट्रोलियम से प्राप्त नहीं होता है और यह सभी जीवाश्म ईंधन के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, पैराफिन मोम किससे प्राप्त होता है? तो आंसर होगा पेट्रोलियम। लास्ट में जो पेट्रोलियम का पूरा भाग बचता है उससे बनाया जाता है पैराफिन मोम। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, निम्नलिखित में से गलत उत्तर का चुनाव कीजिए। देखिए अब यहाँ पर निम्नलिखित में से गलत उत्तर का चुनाव कीजिए, तो मगध में अधिकांश कारोबार नाव के माध्यम से होता था। मगध में लोह अयस्क का भंडारण था। मगध के किसान वहां के राजा को अपनी फसल का एक बटा तीन भाग के रूप में देते थे। तो देखिए मगध साम्राज्य से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, किसी भी विशेष वंश से संबंधित प्रश्न नहीं पूछा गया है, तो यह लगभग लगभग तीनों ही सही थे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा 2023 का पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप किस देश में होगा? तो यह पूछा गया था आपका फर्स्ट शिफ्ट में।
16 जनवरी की फ़र्स्ट शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है। 2023 का पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप किस देश में होगा? तो आंसर होगा भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम, मतलब कि भारत देश में। 2023 का पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप होगा भारत के भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में। 2023 पुरुष हॉकी का विश्व कप पुरुषों की एफआईएच हॉकी विश्व कप का पंद्रहवां संस्करण है, जो अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा आयोजित विश्व चैंपियनशिप है। यह भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में और भारत में राउरकेला में बीजू पटनायक हॉकी स्टेडियम में 13 से 29 जनवरी 2023 तक आयोजित किया जाएगा। भारत चौथी बार हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, महिलाओं को वोट देने का अधिकार सर्वप्रथम किस देश ने दिया? तो आंसर होगा न्यूजीलैंड ने। महिलाओं को वोट देने का अधिकार सर्वप्रथम न्यूजीलैंड देश ने दिया था और यहाँ पर महिलाओं को यह अधिकार वर्ष अठारह सौ तिरानवे में दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, खेलो इंडिया गेम्स का दूसरा संस्करण कहाँ हुआ था? तो आंसर होगा पुणे में। खेलो इंडिया गेम्स का दूसरा संस्करण पुणे में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आर्थ्रोपोडा संघ से एक क्वेश्चन था जीव विज्ञान में, तो यह क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर नहीं था, तो मैंने आर्थ्रोपोडा से संबंधित सारी जानकारी आपको बताने की कोशिश की है। आर्थ्रोपोडा संघ से एक क्वेश्चन जो था यह था, आ, तो क्वेश्चन तो क्लियर नहीं है, लेकिन संधिपाद या आर्थ्रोपोडा प्राणी जगत का जो होता है यह सबसे बड़ा संघ होता है। इनका शरीर सिर, वक्ष और उदर में बटा होता है। तिलचट्टा, मच्छर, मक्खी, झींगा, केकड़ा, तितली, मकड़ी, मतलब कि जितने भी कीट पतंग होंगे वह सभी इसी वर्ग के अंतर्गत आते हैं, अर्थात यह प्राणी जगत का सबसे बड़ा संघ है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो आंसर होगा असम राज्य से। देखिए यह क्वेश्चन जो है यह चौदह जनवरी, चौदह जनवरी, चौदह या तेरह जनवरी की फर्स्ट या सेकंड शिफ्ट में दोनों ही शिफ्टों में पूछा गया क्वेश्चन था और आज फिर रिपीट हो गया है। तो देखिए क्वेश्चन रिपीट होना शुरू हो चुके हैं। तो आप लोग यदि सभी वीडियोस जितने भी अभी तक कुल मिलाकर शिफ्टें हुई उन सभी का analysis देखना चाहते हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें और डेली आप लोगों को यह क्वेश्चन जो कि ओरिजिनल क्वेश्चन है, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, वही हम आपको प्रोवाइड कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, आपने देखा होगा मौसम खराब होने के दौरान बिजली की चमक पहले दिखाई देती है परंतु बादल की ध्वनि देरी से सुनाई देती है, ऐसा क्यों होता है? तो विज्ञान से यह प्रश्न पूछा था, तो इसका आंसर होगा प्रकाश की ध्वनि, प्रकाश की जो गति होती है, यहाँ पर ध्वनि नहीं होगा, प्रकाश की जो गति होती है वह ध्वनि की गति की अपेक्षा क्या होती है, अधिक होती है, इसलिए हमें जो बिजली की चमक होती है वह पहले नजर आ जाती है और बादलों की गड़गड़ाहट हमारे कानों तक लेट पहुंचती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था बुद्ध पार्क कहाँ स्थित है? तो इसका जो आंसर है लगभग लगभग सांची या विदिशा होना चाहिए, तो इसके लिए मैं कंफर्म नहीं हूँ, आप लोग इसका आंसर कमेंट करके बताएंगे। तो बुद्ध पार्क कहाँ स्थित है यह क्वेश्चन भी पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था राजगढ़ का किला कब बना था, तो इसका सन पूछा गया था, तो मैंने काफी सर्च किया लेकिन यह नहीं मिल पाया है, तो इसका आंसर भी आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था जुडिशल, जुडिशल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की स्थापना किस सन में हुई थी। और इससे आगे हम मेथ्स के क्वेश्चन देखते हैं, तो मेथ्स में पूछा गया था एक रुपए में बाले बारह केला खरीदना तथा पांच रुपए में, हाँ तो देखिए ये क्वेश्चन यहाँ थोड़ा सा गड़बड़ हो गई है, एक व्यापारी है, एक रुपये में बारह केले खरीदता है और पाँच के आठ बेचता है, तो उसका लाभ हानि का प्रतिशत कितना हुआ है ये आपको बताना है। देखिए एक में बारह खरीदा है और पाँच में आठ बेच रहा है, तो इसका जो लाभ या हानि प्रतिशत है वह कितना है आप लोगों को यह बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, वर्गीकरण से संबंधित एक प्रश्न था जो इकाइनोडर्मेटा समूह से पूछा गया था। तो सबसे ज्यादा आप ध्यान देंगे बायोलॉजी पर, सबसे ज्यादा ध्यान किस पर देंगे दोस्तों, बायोलॉजी पर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में इसमें एक पूछा गया था, एक खरगोश एक छलांग में तीन मीटर तथा एक कुत्ता एक छलांग में पांच मीटर की दूरी तय करता है। यदि कुत्ते तथा खरगोश की प्रारंभिक दूरी 20 मीटर रही हो तो कुत्ता कितनी छलांग में खरगोश को पकड़ लेगा। तो इस तरीके से भी एक क्वेश्चन आया था। फिर यहाँ पर आगे देखते हैं हम, तो रीजनिंग की बात की जाए तो कोडिंग डिकोडिंग से 6 से 8 क्वेश्चन थे फर्स्ट शिफ्ट में और सेकंड शिफ्ट में थे 4 से 5 क्वेश्चन। तो कोडिंग डिकोडिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चैप्टर है, आपको पढ़ के जाना है। और मैथ्स में अदर जो बड़े चैप्टर है सी आई और फिर प्रॉफिट एंड लॉस, एल्जेब्रा और सिंप्लीफिकेशन से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो यह रहा था दोस्तों आज का analysis और सबसे बेस्ट क्वेश्चन जो कि जेन्युइन क्वेश्चन थे आपको हमने बताए हैं, यह सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए थे। तो ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लें ताकि आप लोगों को ऐसे एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आसानी से मिलते रहें। और यदि आप लोगों को MP police कांस्टेबल एग्जाम्स के लिए MP GK के बेस्ट क्वेश्चंस की वीडियो और MP police कांस्टेबल एग्जाम्स के लिए मॉडल सेट paper देखना है तो उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में देखकर देख सकते हैं, जहां पर आप लोगों को प्लेलिस्ट में 2016 और 2017 के पूरे paper के सॉल्व paper भी मिल जाएंगे। तो उसे आसानी से देखें, अपनी तैयारी को और बेहतर करें। सभी को हमारी ओर से गुड लक। जय हिंद दोस्तों।